राजस्थान के पीली बंगा में एक कमरे में अच्छानक आग लग गई इस आग जुनी में एक महिला और दो बच्चों की मौत हो गई आग लगने के बाद काफी देर तक आसपास अफरा त परीब ही मची रही आग लगने का कारण शौट सरकेट बताय जा रहा है बताय जा रहा है कि महिला रात को खाना खा कर अपने बच्चों के साथ कमरे में सोने गई थी तभी अचानक कमरे में आग लग गई कमरे से धुआ निकलता देख पडोसी मौके पर पहुँचे उन्होंने जब कमरे का गेट खोला तो तीनों अचेत हालत में थे बता दे कि पीली बंगा में रहने वारा सीता राम नायक जमरतक महिला का पती है वे रात केत में पानी लगाने गया हुआ था घर में उसके माता पिता पत्नी और दो बच्चे थे पत्नी उर्मिला, बेटी रेखा और बेटा आयूश खाना खाकर कमरे में सोने चले गए थे रात करीब साड़े बारा बजे कमरे से धुआ और लप्टे उठती देख पड़ोसी मौके पर पहुँचे कमरे का गेट तोड़ कर खोला तो उर्मिला, बेटी रेखा और बेटा आयूश अचे तवस्था में थे जिनने जिला अस्पताल हनुमान गड़ में भरती करवाये गया यहां उर्मिला और आयूश को मृत गोशित कर दिया गया वही रेखा को बिका ने रेफर किया गया मगर रास्ते में ही रेखा ने दम तोड़ दिया मामले में आग लगने का कारण शोर्ट सरकिट होना बताया है घटना की सुझना मिलने पर हनुमान गड़ स्पी राशी डोगरा भी मौके पर पहुँची जिसके बाद पूरे मामले की जाच की जा रही है वही पुलिस ने तीनों को पोस्टमार्टम कराकर परीजनों को शव सौप दिया है ऐसे ही लेटेस्ट परेपाने के लिए बेल आइकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइज, शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवार प्रफेट वेडि़ नची अंट इंट्जी रजड़ाना जोती गारन आज BDवने अटरप्राइब